एक खूबसूरत सा जंगल था। उस जंगल में एक पेड़ पर तोती चिड़िया अपने दो बेटे और दो बहुएँ के साथ रहती थी। दोनों बेटे का नाम रखी थी, एक का मोनू और दूसरा का नाम रखी थी राजू। तोती चिड़िया के दोनों बेटे बहुत ही सीधे साधे थे। एक दिन की बात है, तोती चिड़िया की बड़ी बहू बोलती है,
माँ, मैं कितना अकेले काम करती रहूँगी और ये बुलबुल कुछ भी काम नहीं करती है। सारा दिन मैं ही अकेले करती रहूँगी। इसे भी माँ आप बोलिए काम करने के लिए, मैं बहुत थक जाती हूँ माँ।
क्या रे नैना, तुम मेरा हिसका क्यों करती हो? सारा काम अकेले नहीं कर सकती हो?
माँ आप इसे समझा दीजिए कि मैं कुछ भी काम नहीं करूँगी। माँ, बुलबुल की आप बातें सुने, कैसे मुझसे बोल रही है, तुम करके मुझे बोल रही है। माँ, मैं इस घर की बड़ी बहू हूँ ना, आप इसे समझाइए माँ, बड़ों से अच्छे से बात करना चाहिए, ये ना कि बदतमीज जैसा।
फिर उसके बाद तोती चिड़िया अपनी छोटी बहू को समझाती है।
बुलबुल बेटा, तुम्हें भी साथ में मिलकर काम करना चाहिए। बेटा, अगर कोई अकेला ही काम करते रहे वो बीमार पड़ जाएंगे ना बेटा। माँ, मुझे सलाह देने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझी तू माँ? मैं अपना काम खुद जानती हूँ, मुझे क्या करना है क्या नहीं। मुझे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं बहुत पढ़ी लिखी हूँ, मेरे माता पिता बहुत सारे दहेज दिए हैं, इसलिए मैं काम नहीं करूँगी। और नैना के माता पिता कुछ भी दहेज नहीं दिए हैं, इसी को अकेले सारा काम करना पड़ेगा। तुम बुलबुल ऐसे क्यों बोल रही हो? मेरे माता पिता के पास इतना दौलत नहीं था कि वो मेरे लिए ढेर सारे दहेज देंगे। अब तुम हद से ज़्यादा बढ़ रही हो। तुम यहाँ महारानी बनकर के नहीं आई हो कि तुम्हें सब कुछ झूला पर ही मिलेगा काम करके, समझी तू बुलबुल?
फिर उसके बाद तोती चिड़िया बोलती है अपनी बड़ी बहू से,
नैना, तुम इसकी मुंह मत लगो, जब ये हमसे बदतमीज जैसा बात कर रही है तो तुम्हें छोड़ देगी का? छोड़ दो नैना, तुम इसको जो करना है करने दो। अब हम लोग इसको कोई भी नहीं बोलेंगे, शायद इसका पति ही समझाएगा तो समझ में आएगा।
फिर उसके बाद राजू अपनी पत्नी को समझाता है और बोलता है,
बुलबुल, तुम भी इस घर की बहू हो, तुम्हें भी साथ में मिलकर काम करना चाहिए, ताकि अगर हमारे घर कोई आए तो ये देखे पूरा परिवार कितने अच्छे से मिलकर रहते हैं।
और तो और हमारे गांव में सब लोग हम लोगों को तारीफ करेंगे। बुलबुल, हम लोगों को मिलकर रहना चाहिए। बुलबुल मेरी बात समझ जाओ बुलबुल।
आप क्या एक ही बात रटे जा रहे हैं, बुलबुल बुलबुल। मैं बोल दी ना एक बार, मैं काम नहीं करूँगी तो नहीं करूँगी। आप लोगों को समझ में नहीं आता है क्या?
माँ, इसे छोड़कर हम लोग दूसरे जंगल में चलिए। जब ये अकेली रहेगी ना तब इसको समझ में आएगा। फिर देखते हैं इसको पूरा काम करके कौन देगा। यहाँ महारानी जैसा रहती है, फिर अपने लिए तो खुद को नौकरानी बनना ही पड़ेगा। चलिए माँ, हम लोग सब यहाँ से।
फिर उसके बाद बुलबुल को छोड़कर सारे पक्षी दूसरे जंगल में चले जाते हैं। फिर उसके बाद बुलबुल अकेले हो जाती है। फिर अचानक से एक कालू कौवा आता है और बुलबुल को अकेले देखकर बोलता है,
अरे बुलबुल, तुम्हारे सब परिवार कहाँ चले गए और तुम यहाँ अकेली बैठी हो? तुम्हें कोई परेशानी तो नहीं है ना? है तो मुझे बताओ बुलबुल।
अरे नहीं नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है। ये लोग मुझे छोड़कर चले गए वही अच्छा हुआ। मैं अब यहाँ आराम से रह सकती हूँ। अब मुझे कोई यहाँ बोलने वाला भी नहीं है।
फिर कालू कौवा सोचता है क्यों ना मौका का फायदा उठाया जाए, इससे शादी करके इसका पूरा धन मैं ले लूँगा और इससे काम भी कराऊंगा। फिर कालू कौवा बोलता है,
बुलबुल जी, आप हमसे शादी कर लीजिए, आपको कोई काम करने के लिए नहीं बोलेगा और मैं बहुत मेहनती हूँ, मैं आपको सारा काम करके दूंगा।
अरे नहीं नहीं कालू जी, मैं आपसे शादी नहीं करूँगी। आप मुझे धोखा दे देंगे तो फिर मैं क्या करूँगी और मैं फिर कहाँ जाऊँगी?
अरे नहीं नहीं बुलबुल जी, मैं आपको धोखा नहीं दूंगा, मैं आपको अच्छे से रखूंगा। मैं बोल रहा हूँ ना बुलबुल जी, और मैं आपको सारा काम करके दूंगा।
आप सच बोल रहे हैं ना कालू जी? आप मुझे धोखा नहीं ना देंगे कालू जी?
अरे नहीं नहीं बुलबुल जी, मैं बोल रहा हूँ ना, मैं आपको अच्छे से रखूंगा।
तब ठीक है कालू जी, मैं तैयार हूँ शादी के लिए।
ठीक है बुलबुल जी, वहाँ माला रखा हुआ है, चलिए हम लोग एक दूसरे के गले में डाल देते हैं।
फिर उसके बाद दोनों पक्षी एक दूसरे को गले में माला डाल देते हैं। फिर उसके बाद शादी हो जाती है। एक दिन की बात है, कालू कौवा बोलता है,
अरे बुलबुल, तुम कितना आराम करेगी, जा मेरे लिए भोजन ढूंढ कर ला, समझी तू? और जब से मेरी जिंदगी में आई है मैं परेशान हो गया हूँ तुमसे।
अरे कालू जी, शादी से पहले तो आप बोले थे कोई काम मैं नहीं कराऊंगा, और आप मुझे इतनी कड़ी धूप में भोजन ढूंढने के लिए भेज रहे हैं।
बुलबुल, तुम मुझे पाठ का ज्ञान मत पढ़ाओ, समझी? अब जाओ भोजन ढूंढने के लिए।
फिर उसके बाद बुलबुल भोजन के लिए निकल जाती है और एक पेड़ पर बैठकर सोचती है।
ये काला कलूठा तो बहुत ही तेज निकला, ये हमसे काम करवा रहा है। शादी से पहले तो बोला था मैं कुछ भी काम नहीं कराऊंगा, अब शादी हो गया तो बॉस बन रहा है। पर मैं भी काला कलूठा से कम नहीं हूँ, कुछ सोचना पड़ेगा। अरे हाँ, मेरे दिमाग में विचार आया, मैं यहाँ से भाग जाती हूँ।
फिर उसके बाद बुलबुल सब कुछ अपना सारा सामान छोड़कर भाग जाती है वहाँ से।